मुश्किल नहीं है कुछ इस दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ इस दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब भी बदलेंगे हकीकत में, बस तू जरा कोशिश तो कर। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVRstudy में। उम्मीद कभी आखिरी नहीं होती मेरे भाई। अगर आपको भी math नहीं आती है तो आप ये टेंशन हमारे खोपड़ी पे लाद दीजिए और टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको math नहीं आती है। PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर आज 10 सितंबर 2022 तक बिना किसी प्रचार एडवर्टाइजमेंट के चार लाख पंद्रह हजार छात्र हो चुके हैं। चार लाख पंद्रह हजार एजुकेशनल चैनल पर सिर्फ एक सब्जेक्ट और एक बंदे की शक्ल देखते हुए हो जाना, ये हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है, है ना। तो ये विश्वास है, प्यार है आप लोगों का, जिन लोगों को math नहीं आती थी उनको सिखाने की एक मुहिम है। हो सकता है हमें बहुत कम नॉलेज है आपसे, लेकिन जितना भी है हम अगले को पूरा पूरा ट्रांसफर कर सकते हैं। बस यही टीचिंग की एक अच्छी खासियत होती है। किसी को कितनी भी बड़ी जानकारी है, कितना बड़ा एक्सपर्ट है, लेकिन उसका बताया अगले की बुद्धि में एक नहीं घुस रहा है तो उसकी जानकारी नॉलेज का कोई मतलब नहीं। समझ रहे हैं ना? आ, सबसे पहले मैं कुछ छात्रों के नाम बोलूंगा जो अभी जुड़े हैं। उसके पहले आप मुझे एक सवाल का जवाब देंगे, छोटा सा। आ, यहां दिख रहा है क्वेश्चन है मेरे भाई, ईमानदारी से देखना और मुझे बताना, इसमें से कौन सी संख्या अभाज्य है। जैसे पहला 93, 75, आ, 57 या 61। प्राइम नंबर इसमें से कौन सी है? मैं सबके नाम बोलूंगा, सबके कमेंट बोलूंगा, थोड़ा सब्र रखें। शोरगुल आ रहा होगा तो बता देना मुझे। आ, ठीक है। आ, अंकिता पासवान, रवि, लक्ष्मी कुमारी, पंकज, अमृता, अंजलि मिश्रा, इनका नाम एक है, मैं शायद ऐसे कुछ है, अमृतांजल मिश्रा, दिनेश पासवान, कल्पना निषाद, विशाल कुमार, हर्षित रावत, मोहिनी कुमारी, अनिल सिंह, अब्दुल नगीन, गौरव कुमार और दिनेश, उमेश, मंजू, भूमिका, राकेश, रोशन, प्रांजल, साक्षी तिवारी और भी तमाम बहुत से कैंडिडेट के कमेंट मुझे दिख रहे हैं। The doctor Nandini Maurya, Arun, आ, अरुण के आगे और भी कुछ लगा है, अरुण महाना, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर एनीवन कोई देगा? आ, सुपर tet की हूं अमृतांजल मिश्रा जी, बिल्कुल सुपर tet का क्लास मंडे को चलेगा। आ, इस समय सप्ताह में तीन दिन हो रहा है super TET, Monday Tuesday Wednesday YouTube पर तीन दिन हो रहा है, बाकी PVRstudy ऐप में सातों दिन हो रहा है। तो आप एक बार ऐप जरूर डाउनलोड करें और ट्राई करें। इसका करेक्ट आंसर 61 होगा। ये सभी प्राइम नंबर नहीं है, इनके दो से अधिक गुणनखंड है, फैक्टर है। जैसे मैं स्टार्टिंग में बताया था कि कुछ ऐसे इंसान होते हैं हमारी जिंदगी में, दुनिया में आते हैं, जो देखने में बहुत सीधे साधे भोले भाले वफादार लगते हैं, लेकिन अंदर से वो बड़े मासूम और खतरनाक होते हैं। तो वैसे ये नंबर है जो आपको दिख रहे हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना? वैसे ये नंबर हैं, तो ये देखने में क्या लग रहे हैं? भाज्य नहीं लगते, अभाज्य लगते हैं, लेकिन ये वास्तव में भाज्य हैं। जैसे इनके फैक्टर अगर करोगे वन से हो जाएगा, थ्री से हो जाएगा, थर्टी वन से हो जाएगा। तो बस अगर दो से अधिक मिल गया तो समझ लो वो भाज्य है, अभाज्य नहीं है। 93 तो है ही। वैसे ये देखो सिंपल में वन से, थ्री से, फाइव से, ट्वेंटी फाइव से, सेवेंटी फाइव से, इतने सारे सारे फैक्टर हो रहे हैं, फिर ये बताओ कैसे होगा? कुछ समझ में आ रहा है? चलिए टॉपिक पे चलते हैं। तो आप सभी मुझे ये बताओ, इस समय वर्गमूल चल रहा था ना मेरे भाई, वर्गमूल टॉपिक चल रहा था, स्क्वायर रूट। आ, इस math की क्लास का एक नया बैच 12 तारीख से शुरू हो रहा है। आज से बताया गया था लेकिन कुछ अपरिहार्य कारणों से आज नहीं हो पाया। अब मैं कमेंट नहीं पढ़ूंगा अगले 20 मिनट, जिनको पढ़ना सिर्फ वही रहेंगे, जिनको नाम बुलवाना वो भाग जाए यहां से, जिनको ईमानदारी से math सीखना है वो रुकेंगे, क्योंकि मैं पढ़ाऊंगा बिल्कुल दिल से, अब कमेंट नहीं देखूंगा। अंडर रूट दो का मान कल मैंने बताया था, कितने लोग को याद है? आ, भाग विधि जो है वर्गमूल निकालने की बहुत ही रामबाण ट्रिक मतलब विधि है, क्योंकि इसमें सारे नंबर के वर्गमूल निकल जाते हैं, चाहे वो भाज्य हो या अभाज्य हो, किसी भी प्रकार का नंबर हो, सीधा टेढ़ा कैसा भी।
कल मैं इन दोनों को बताया था, एक बार बोलो हाँ बताया था ना। हम्म तो मान तो याद होगा, बता दो फिर क्या था। अब हम आज अंडर रूट पांच का वर्गमूल करेंगे दशमलव के दो अंक तक बस। तो भैया हो पहले पांच को लिखोगे जैसे है वैसे ही, उसके बाद क्या करोगे, दशमलव के जितने अंक तक आपको इसका वर्गमूल निकालना है उतने आप जोड़े बनाएंगे इसके बाद में, ठीक है। कल बहुत से बच्चों की मांग थी कि आ, इसको फिर से आगे अगले दिन पढ़ाया जाए जिससे क्लियर हो जाए। हमें दशमलव के केवल दो अंक तक निकालना है, तो हम इसके बाद में दो जोड़ा बनाएंगे। जोड़ा के लिए डबल होना जरूरी है, ये तुम सबको अच्छे से पता है। हम्म संजीवनी है ये, DELED, BEd, UP TET, C TET, REET, UPSC, UP triple S C और यूपीएसआई से लेके कोई भी पुलिस एग्जाम सबके लिए है ये। बेस तो वही होता है ना, कोई मकान धरती पे ही बनता है ना, आसमान से नहीं शुरू होता। तो ये जमीन है आपकी मजबूत हो रही। तो ये क्या हुआ मेरे भाई, दो जोड़ा बन गया। चलो शुरू करते हैं अब। जो बच्चे पिछली क्लास नहीं देखे वो पिछला क्लास जरूर देखें, आपको कुछ और कॉन्फिडेंस मिलेगा। ये फाइव है, यहां पे समझना ये क्या है, फाइव है। वो तुम्हें भी दिख रहा है, हमें भी दिख रहा है, कोई बात नहीं, आओ चलो ठीक है। अब समझना, कोई ऐसा नंबर जिसका स्क्वायर करें तो फाइव आ जाए या फाइव के आसपास आए। जैसे मान लो ये सिक्सटीन है, तो मेरे भाई फोर का स्क्वायर करने पर सिक्सटीन हो जाता है ना, बोलो हाँ, कहो चाचा होता है ना। जैसे तुम्हें यह भी पता है कि नाइन का स्क्वायर करने पर एट्टी वन हो जाता है, वैसे मेरे भाई ये बताओ कोई ऐसी नंबर है जिसका स्क्वायर करने फाइव हो जाए? हम्म फोर तो हो जाता है, टू का स्क्वायर करने पर फोर हो जाता है। इसकी घोर बेइज्जती है। जैसे कोई दो भाई हो, छोटके की शादी हो जाए, लड़का बच्चा हो जाए, बड़का वैसे रह जाए, तो लोग कहते हैं कोनो न कोनो खामी जरूर हुई तबे ना भा। तो वही हाल है इसकी बेचारे की। इससे छोटका का वर्ग बन रहा है, इसका नहीं बन रहा है।
चल भैया ठीक है, रोली यादव, राज उपाध्याय, अजीत, लक्ष्मी। देखो ऐसा पॉसिबल नहीं है तब क्या करेंगे? अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है तो कोई ऐसे नंबर का वर्ग करते हैं जो इसके आसपास आ जाए, समझ रहे हो ना, जो इसके आसपास आ जाए। जैसे अगर आपका मान लीजिए कुछ पकवान खाने का मन है, सिंपल में लोग हर कोई जानता है पनीर, आपको मटर पनीर खाने का मन है भाई, अब भूख बड़ा तगड़ लगी है, अब मटर पनीर आपको नहीं मिल रहा है, मैं मटर पनीर बोल रहा हूँ, हाँ? तो अगर अब खूब तेज भूख लगी तो क्या करोगे? अगर दाल चावल मिल जाएगा, बासी भी तो वो खा जाएँगे, होता है ना। लेकिन अगर पेट भरा है तो, तो फिर वही चाहिए, उससे नीचे कुछ नहीं। तो वैसे ही इसके बराबर नहीं मिल रहा है तो क्या करेंगे, लगभग में कुछ भी हो जाए वही करते हैं, यानी दो का स्क्वायर। देखिए बहुत विस्तार से बताना पड़ता है, इसके बराबर तो नहीं है ये, लेकिन हम इसको यहां करते हैं। चलो दो का स्क्वायर कितना होगा, फोर। डबल डबल ऐसे लिखने का तरीका जान लो यहां पर बस। अगर दो बार ले गए तो दो नीचे ऊपर लिखोगे, इसकी मुंडी टेढ़ी है भले अलग बात है, और ऊपर भी दो ले जाओगे, ठीक है। लिखो, इनको जोड़ेंगे। यहां पर एक बात का विशेष ख्याल रखना है कि आ, ये थोड़ा सा जगह छोड़ के लिखना, जोड़ के चार यहां नहीं लिखना, सटा के इधर लिखना चार, इनको घटाएंगे वन आया। अब देखो फोर जो है वो ज्यादा है, वन कम है, हम कह सकते हैं four is greater than one, so four का भाग वन में नहीं जाएगा। ऊपर से जो जोड़िया बना के रखे हो ना, ये ये एक जोड़ा यहां उतरेगा, पूरा पूरा जोड़ा उतरता है इसमें, भाग की तरह एक शून्य नहीं उतरता है। हम्म, समझ रहे हो भाई लोग? चलो तो अब कितनी बार जाएगा जरा ट्राई करके बताओ तो। चलो देखो अगर वन बार जाएगा अब तो अब फोर्टी वन आएगा। भाग ले जाने का यहां पर जो लोचा है वो थोड़ा अलग तरह का होता है, समझना। जैसे देखो वन बार जाएगा तो ये ऐसे बनेगा, यहां पर वन, यहां पर वन, वन का मतलब यही है, ये वन वन जा वन, वन फोर जा फोर, ये ऊंट के मुंह में जीरा साबित हो रहा है, काफी कम जा रहा है।
हम्म? तो ये टू बार जाएगा, सीधा सीधा। तीन बार जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, दो बार जाएगा। तो यहाँ पर दो, यहाँ पर दो। टू टू जा फोर और टू फोर जा एट। दो दूना चार, दो चौका आठ। इसको जोड़ेंगे, सावधानी रखना, इधर चिपका के नहीं लिखना, चिपकाने के बाद इधर खतरा हो जाएगा। इधर थोड़ा एक जगह छोड़ के लिखना है, हमेशा। जैसे भगवान श्री रामचंद्र जी के पुष्पक विमान में हमेशा एक जगह खाली रहती थी। समझ रहे हो? तो इसको ऐड करेंगे इधर एक जगह छोड़ के, यहाँ फोर, यहाँ फोर, ओके? इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, घटाएँगे इसमें से। अब तुमको घटाना जोड़ना तो वह करता है। इतना आता है ना? एक गलती हुई है यहाँ पर, बताओ क्या? एक गलती ये हुई है चाचा लोग, ये ज़ीरो को यहाँ पे उतार लिए फ्री में, ऊपर दशमलव बढ़ाओगे तब उतारना था। क्यों? क्योंकि ये उस पार था दशमलव के। फिर टू बार ले गए थे तो ये टू भी यहाँ लिखो। पता नहीं सही जा रहा है सबकी गड़बड़ जा रहा है वो चाचा लोग। नहीं नहीं डरना नहीं, सब सही जा रहा है। सब तुम्हारे सामने तो हो रहा है ना ईमानदारी से। चलो आ, अब देखो, समझो, ठीक है, हो गया डन। अब चौवालीस ज्यादा है, सोलह कम है, इसमें इसका भाग नहीं जाएगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर ऊपर का एक जोड़ा उतार लोगे यहाँ। अब बताओ फोर का भाग सिक्सटीन में कितना बार जाएगा, कितना बार जाएगा, चार बार जाएगा ना। कल्पना निषाद, यहाँ पर दिमाग और बुद्धि सब लेके आना पड़ेगा, आएगा। मैं कल भी बताया था, जो बिल्कुल सिर्फ इसी पर नजर रखेंगे उन्हीं को समझ में आएगा। जिनके मोबाइल में ऊपर सोना बाबू का मैसेज भी आ रहा है, मेरा बाबू ने थाना थाया कि नहीं थाया, तो उनका नहीं आने वाला पक्का। हाँ, और जो लोग बगल में टीवी चल रही सीरियल उसमें आ रहा है कुछ अच्छा, एक नजर कॉपी में देख रहे हैं, एक नजर उधर देख ले रहे हैं। घर में दो चार सदस्य हैं, वो कौन सी बात का चर्चा कर रहे हैं वो भी दिमाग में रखे हैं, बीच बीच में रिप्लाई करे जा रहे हैं। ऐसे नहीं आएगा ये। सिर्फ पढ़ रहे हो और कुछ नहीं कर रहे हो, दिमाग में कुछ और नहीं सोच रहे हो, तभी आने वाला ये, बाकी नहीं आएगा। ध्यान लगाना पड़ेगा इसके लिए। आइए, तो अब चार बार अगर हम ले जाएँगे तो क्या बनेगा समझना। चार बार ले जाने का मतलब ये ऐसे फोर्टी फोर है ना, ये चार बार भाग जाने का मतलब ये ऐसे बनेगा, चार चौक सोलह हासिल एक, चार चौक सोलह एक सत्रह, हासिल एक, चार चौक सोलह एक सत्रह। मेरे भाई ये ज्यादा हो गया खूब सारा, तीन बार जाएगा ना? थ्री टाइम जाएगा। हाँ तीन बार जाएगा पक्का है। ऊपर भी तीन बढ़ाओ। तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, हासिल एक, तीन चौक बारह, एक तेरह। इनको जोड़ेंगे इधर एक जगह छोड़ के। तीन तीन छ चार चार। घटाओगे एक, नौ में से दो गया सात दो, ओके। देखो ये भागफल ज़्यादा है, शेषफल कम है, इसमें फिर भाग नहीं जाएगा। हमने दो अंक पर ही बोला था ले जाने के लिए, तो सो वी कैन राइट, हम पांच का निकाल रहे थे टू पॉइंट टू थ्री, ये आंसर आ गया। अच्छा देखो ये सही हो सकता है कि गलत, मैं बताता हूं कैसे सही है गलत, अनुमान लगाते हैं। देखो एक चीज समझो मेरे भाई, इससे छोटकाऊ जो होते हैं ना इसके, एक मिनट यहां आओ, अनुमान लगाते हैं। हमें ना पता है ना तुम्हें कुछ पता है, लेकिन हम लोग मिलके अनुमान लगाते हैं सही गलत। देखो अंडर रूट फोर ना, under root five, under root nine, जिसका हमें पता है तीन होता है, इसका पता दो होता है। ए चाचा लोग सुना ना, इसका टू पॉइंट टू थ्री हो रहा है तो क्या बुराई है? हाँ, चार का वर्गमूल दो होता है, नौ का तीन होता है, तो जो पांच है ये चार और नौ के बीच में तो है, हम्म, तो ढाई के लगभग जा रहा है, सही तो है फिर ना, ठीक है। कोई डाउट इसमें नहीं ना, लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो। सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करें, ये आपकी जिम्मेदारी है, निवेदन है, फटाफट लाइक करें, देर ना करें। अभी आधे से ज्यादा स्टूडेंट सेशन को लाइक नहीं किए हैं, और डेली पढ़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, बहुत जल्दी करें। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बस एक थोड़ा सा ब्रेक के बाद, जाना नहीं कोई छोड़ के, स्किप नहीं करना, देख लेना। चलें आगे बढ़े, बोलो आगे बढ़े ना, कोई डाउट बोलो, कोई प्रॉब्लम नहीं ना, ठीक है। आ, रोहित जी बहुत अच्छा, रोहित जी देखो ये लोग क्या करते हैं ना, खूब सारी नई नई आईडी बनाते रहते हैं, खूब सारी नई नई आईडी बना के अपना सब करते रहते हैं।
क्या आप लोगों के फोन में एड दिखा क्या? कुछ ब्रेक था थोड़ा। चलो फाइव का कर लिए मेरे भाई। अब ये बताओ किसका करें, आप लोग बताओ एक बार। सेवन का निकालें, इलेवन का, नाइन का, किसका निकालें, किसका करें अब बोलो एक बार, किसका नंबर बोलो फट से, किसका निकाला जाए अब। अर्चना शर्मा एक बार और बता दें। अनुज गोयल आठ का, अंकिता पासवान सेवन का, पूजा यादव नौ का। नौ का तो बड़ा आसान है, नौ का नहीं करना है। ऐसी संख्या जो पूर्ण वर्ग नहीं है उसका करना है। चलो ठीक है। प्रिया सिंह, नीचे नंबर चल रहा है, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है नीचे, उस पर संपर्क करिए, दिन में व्हाट्सएप करिए, फोन कॉल करिए। लास्ट तक जुड़े रहेंगे तो मैं अपना पर्सनल नंबर दूंगा, इंस्टीट्यूट का नहीं, अपना नंबर दूंगा, आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। लास्ट में दूंगा, लास्ट में। अंडर रूट सेवन का आइए करते हैं, दशमलव के तीन अंक तक। हाँ यहां दिख रहा है, तीन अंक तक करना है ना मेरे भाई, तो एक काम करोगे, जितना अंक तक करना होता है उतना जोड़ा बनाओगे शून्य का, ये एक दो तीन ऐसे करते हैं, ठीक है। चलो जल्दी करो। एनी डाउट किसी को? नहीं? आइए इनको यहां पे लिखिए सेवन पॉइंट जीरो जीरो। देखिए math ना बहुत फ्रेंडली सब्जेक्ट है, बस इससे आपको थोड़ी सी मोहब्बत करनी है, थोड़ा सा प्यार करना है बस, ज्यादा नहीं, एकदम थोड़ा सा, हद से ज्यादा नहीं, हद से ज्यादा तो कहीं भी खराब हो जाता है, फिर आपको आएगा, कभी नहीं छोड़ने वाला। ये ज्ञान यानी नॉलेज एक ऐसी चीज है जो कभी धोखा नहीं देता है। हाँ, आपकी वो धोखा दे सकती है, आपका वो भी दे सकता है, लेकिन ये नहीं देने वाला, इसलिए इससे थोड़ा सा जुड़ाव रखें।
सेवन का क्या कोई ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर करने पे सेवन आ जाए? बोलो, नहीं है ना? यानी कोई ऐसा नंबर नहीं है जिसका स्क्वायर सेवन आ जाए। जैसे तीन का स्क्वायर मेरे भाई नौ आता है, वैसे कोई ऐसा नंबर नहीं जिसका स्क्वायर सेवन आ जाए, लेकिन लगभग में जा सकता है, लगभग में, इसके नीचे तबके तक। देखो जैसे मैं कह सकता हूं यहां पर, सुनो, तीन नहीं करोगे आप, आ, दो, दो हो सकता है, टू। हाँ तो यहां पर क्या करेंगे, टू बार ले जाएंगे, यहां पर टू, यहां पर टू, ओके। अब क्या करोगे, ये फोर, इसको जोड़ोगे फोर, कोई डाउट नहीं, ध्यान से समझना, प्यार से समझोगे सब समझ में आएगा, टेंशन मत लेना। चलो ये कितना आया, फोर ना। देखो दो का स्क्वायर क्या होता है, चार होता है, ये तुम्हें सबको पता है। आ, नीचे हिसाब करो मेरे भाई, दो का स्क्वायर चार होता है। देखो सिंपल सा बात ये है कि जैसे अगर तुम्हें उसको सब छोड़ो, सात में भाग ले जाना है, तो इसमें हम किससे भाग करें कि ये मतलब पूरा पूरा कट जाए या इसके लगभग में आए। वंदना यादव कह रही तीन काहे को नहीं होगा। चाचा लोग, भैया लोग, बाबू लोग, तीन इसलिए नहीं होगा क्योंकि जब तुम यहां तीन लिखोगे, लो यहां लिखने का मतलब इसका गुणा होता है आपस में, मल्टीपल होता है, तो तीन तरीका नौ हो जाएगा। अब बताओ कैसे घटेगा ये, बोलो सात में से नौ घटेगा नहीं ना, ज्यादा हो गया ना, ज्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि हद से ज्यादा बड़ा नुकसानदायक होता है, इसलिए तीन नहीं होगा। समझ में आ गया तो बोल दो हाँ। दो दूना चार, ऊपर भी दो ले जाओगे, ऊपर तो आंसर इकट्ठा होता है ना। चलो इनको जोड़ते हैं, दो दो चार, इधर एक जगह छोड़ के इनको घटाते हैं, तीन, ऊपर से एक जोड़ा उतार लोगे। अब ये बताओ तीन सौ में चार का भाग कितनी बार जाएगा? एनीवन ट्राई कर लो। देखो बहुत सिंपल है मेरे भाई, आपको ये काम करना है कि फोर का भाग थ्री जीरो थर्टी में कितना बार जाएगा।
तो चार का भाग तीस में चार सते अट्ठाईस लगभग सात बार जाता है ना? सात बार जाता है ना? चलो सात बार ट्राई कर लेते हैं, क्या जाता है? ये लो, सात बार ट्राई करेंगे तो ऐसे बनेगा ये। सात बार ले जाने का मतलब ऐसे बनेगा। एक चीज़ ध्यान रहे। एक कमेंट कमेंट बंद करो यार, दिमाग का दही बना दिए लोग। ये जोड़ा उतारा था दशमलव के बाद वाला, यहाँ दशमलव बढ़ाओ, बोलना नहीं। सात बार लेके चलो, सात बार यहाँ भी लिख लेते हैं। सात सता उनचास, सात चौक अट्ठाईस। अट्ठाईस में चार जोड़ोगे, अट्ठाईस दो तीस, बत्तीस। देखो चौपट होएगा ना सब। हम्म? अब बकरी बस के कोहड़ा लीलम ना ना, सुने कहावत की नहीं? तो ये एम नहीं घटेगा, ज़्यादा हो गया। अगर एक बार किसी रास्ते पे जा रहे हो, ठोकर लग गई तो तुम्हारी अकल काम करने लगेगी, दोबारा जाओगे तो थोड़ा आँख खोल के जाओगे। तो वैसे एक बार जब सात बार ले गए, मुझे लग रहा है ज्यादा हो रहा है, तो अब थोड़ी बुद्धि खुल रही है, अब छह बार जाएगा पक्का है, क्योंकि ये थोड़ा ही ज्यादा है, ज्यादा ज्यादा नहीं है, बहुत ज्यादा। तो यहाँ भी छह बार, ठीक है। तो यहाँ भी सिक्स लिखोगे, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में थ्री एड करोगे ट्वेंटी सेवन, सब्ट्रैक्ट कर लीजिए ट्वेंटी फोर आएगा। भैया सौ में से छिहत्तर घटाओगे चौबीस आएगा, सिंपल। इनको जोड़िए, बार बार बोलता हूं, इनको जोड़ के इधर एक गिनती लिखने की जगह छोड़ के तभी लिखना, क्योंकि बगल में एक विधायक की सीट फिक्स रहती है, यहां पर आरक्षित है। छह छह बारह, हासिल एक, चार एक पांच, इनको थोड़ा इधर ही खिसकाते रहते हैं। हम्म, बावन में चौबीस, मतलब बावन से चौबीस में भाग नहीं जाएगा अब, फिर क्या होगा, ऊपर का एक जोड़ा और उतार लो। अभी देखो एक जोड़ा मैं यहां उतारा था, ये खत्म हो गया, दूसर का जोड़ा उतारो ये, अब बोलो कितनी बार जाएगा, दशमलव के बाद तीन अंक तक जाएगा ये, थ्री डिजिट तक, क्योंकि यहां पे लिखा है तीन अंकों तक। अब ये बताओ मेरे भाई मेरे भाऊ कि फाइव का भाग ट्वेंटी फोर में कितनी बार जाएगा, बोलो एनीवन। चलो बताओ बताओ बताओ, मैं देख रहा हूं। अनुज गोथवाल इक्की, इक्कीस। देखो मैं आपको एक बात याद दिला दूं बीच में कि आप सभी PVR study ऐप में जाके अगर कोर्स को इनरोल करते हैं तो आप कम समय में मींस वन मंथ के अंदर पूरा बेसिक क्लियर कर सकते हैं। एक बार PVR study ऐप जरूर ट्राई करें। नाम की स्पेलिंग ऐसे है, P for parrot, V for van, R for rat, S study. Google Play Store पे सर्च करना मिल जाएगा, एक एप्लीकेशन है। ए चाचा काहे को बहरे गए रे बाबा। चलो चार बार लोग बोल रहे हैं, ठीक है, तो पांच का भाग इसमें चार बार जाएगा। हम लोग चार बार ट्राई कर लेते हैं। और इधर साइड में अगर चार बार जाएगा तो कुछ ऐसे बनेगा, चार चौक सोलह हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, चार पंचे बीस, दो हजार छियानवे। बहुत अच्छा सटीक बैठ रहा है। हम पांच बार काहे ना ट्राई कर लें, पांच बार ट्राई कर लेना। आओ देखने में क्या जाता है, देखो पचम पच्चीस का पांच हासिल दो, पांच दूना दस, दो बारह का दो हासिल एक, पचम पच्चीस एक छब्बीस। तसल्ली हो गया, छाती जुड़ाएगा जेका का ना, बताओ ज्यादा हो गया ना। ये चौबीस सौ था, ये कितना हो गया छब्बीस सौ। फिर भी करना चाहिए एक्सपेरिमेंट। ये ज्यादा हो रहा है, फाइव बार नहीं जाएगा, चार बार जाएगा। दो हजार छियानवे। हाँ भाई जोड़ो, अभी नहीं तो कभी नहीं। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठा है मंजिल के मुसाफिर, तू चलता जा, एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। थक कर नहीं बैठना, लगे रहना है। एक क्वेश्चन कर लेना बहुत बड़ी मेहनत है आज, क्योंकि सिखाना पड़ रहा है। अगर लगाना होता तो मैं अब तक कर दिया होता। चलो इनको जोड़ेंगे, फोर फोर एट इधर एक जगह छोड़ के लिखेंगे, इनको घटाओगे कितना आएगा चार सौ चार। भाई साहब एक मिस्टेक हो रहा है, कहां हो रहा है? ये हो रहा है कि लास्ट में फोर बार जो तुम ले गए थे ऊपर का नहीं लिखे थे, यूं तो लिखना जरूरी था ना, क्योंकि आंसर तो ऊपर बन रहा है ना। अभी एक गठरी बची है, कहोगे गठरी कहाँ है? ऊपर ये ये बची है ना एक जिसपे लाइन है, अब इसको भी नीचे उतार लोगे ये। अब कितनी बार जाएगा?
पाँच का भाग चालीस में कितनी बार जाएगा? ट्राई करो एक बार। पाँच का भाग चालीस में आठ बार जाएगा तो आठ बार ट्राई कर लेता हूँ। पाँच सौ अट्ठाईस है ना? आठ बार भाग जाने का मतलब ये ऐसे बनेगा, ऐसे। एट एट जा सिक्सटी फोर, बचा छः। एट एट जा सिक्सटी फोर में छः जोड़ोगे, सेवेंटी आ जाएगा ना? हासिल आया सात। एट टू जा सिक्सटीन, सोलह सात तेईस, आठ पंचे चालीस, तिरालीस। ढेर ज़्यादा हो जा रहा भैया, ए भैया, ढेर ज़्यादा हो जा रहा है। चालीस हज़ार चार सौ है, ये तिरालीस हज़ार हो जा रहा है तो सात बार जाएगा, पक्का सात बार जाएगा। चार सौ चार नहीं, तीन सौ चार आएगा, कहाँ हो? चार सौ चार तो मैंने कहीं लिखा ही नहीं है। कहाँ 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 बोल रहे हो तुम लोग? यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है कहाँ? हाँ यार, यहाँ पे हाँ हाँ सॉरी सॉरी, यहाँ पे यहाँ पे ना। देखो यही तो है ना, सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। बहुत अच्छा आप लोग देख रहे हो, जग रहे हो, इसका मतलब हो जाता है कभी कभी छोटा मोटा मिस्टेक। आइए, तो अब तो ये काफी नीचे जाएगा, बहुत कम हो जाएगा अब तो फिर। पाँच का भाग तीस में कितना बार जाएगा? छह बार ना। अब छह बार ट्राई करो, कितना आएगा? अनिस, अंशिका मिश्रा, हाँ कमेंट आपका दिख रहा है। रौनक, ईश्वर दीन, अनुज गोथवाल, ठीक है। कितनी बार जाएगा फिर ये भी? ये छह बार ट्राई कर लो एक बार। छह छह छत्तीस के छह हासिल तीन, छह अठे अड़तालीस, दो पचास इक्यावन हासिल पाँच, छह दूना बारह, पाँच सत्रह हासिल एक, छह पंचे तीस एक इकतीस। अब बिना कुछ करे तुम पांच बार ले जाओ, बहुत होएगा। आप पचम पच्चीस का पांच हासिल आया दो, पांच बार गए, यहाँ पांच लिखो, आंसर आ गया, चाहे इसको करो या ना करो, तुम छोड़ो भगाओ। Two point six four five answer आ गया, चाहे कुछ लिखो या ना लिखो। ये आंसर आ गया, हमें तीन अंक तक निकालना था, फिक्स हो गया। लेकिन हाँ, अगर परीक्षा में कहीं बेसिक निकालना है, सिर्फ आंसर नहीं करना, तो आपको इसे पूरा करना होगा। सिर्फ आंसर निकालना था तो हो गया था, कोई बात नहीं।
पचम पच्चीस हासिल दो, पाँच अठे चालीस, दो बयालीस का दो हासिल चार, पाँच दूना दस, चार चौदह चार हासिल एक, पचम पच्चीस एक छब्बीस। इनको घटा लीजिए या ना घटाइए कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, सही गुणा हुआ है ना, हो गया ना। आ, अंकिता पासवान आंसर सही आया है, बिल्कुल सही है, ठीक है। सभी को समझ में आ गया ना। देखिए ये समझने वाली चीज है, अगर आप समझोगे नहीं तब इसमें बिल्कुल कुछ पल्ले नहीं पड़ने वाला। इनको जोड़ लो, पाँच पाँच दस हासिल एक, आठ एक नौ, दो पाँच, दस में से पाँच गया पाँच, नौ में से दो गया सात, इसमें से उधार गया था तेरह, तेरह में से नौ गया चार गया नौ, आठ में से छह गया दो, यही लगभग आएगा, घटा के देख लो। फिर भी देखो ये ज्यादा होना चाहिए हमेशा इससे, लास्ट में ज्यादा है ना, तो ये आंसर हो गया। लिख लीजिए जल्दी से। अमृतांजल मिश्रा जी बिल्कुल, बहुत से लोगों की उम्मीद PVRstudy है और आप लोगों का विश्वास और प्यार जिसकी बदौलत हम यहाँ पे हैं। आपको एक बार याद दिला दें कि आप PVRstudy एप्लीकेशन डाउनलोड करके इस क्लास को ज़्यादा लॉन्ग और ज़्यादा टाइम तक देख सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन उपलब्ध है, ठीक है। हम्म, बात पक्की ना। आज का क्लास का टाइम भी ओवर हो गया वैसे, आ, क्योंकि 10 बजे से अगली क्लास है। देखिए समझाने में टाइम ज़्यादा लग सकता है, हो सकता है एक ही क्वेश्चन में मैं एक घंटा बिता दूँ, लेकिन हमारी कोशिश है वो आपको सबको समझ में आ जाना चाहिए, अंतिम सीट पर बैठे हुए बच्चे को भी समझ में आना चाहिए, भले टाइम थोड़ा ज्यादा लग जाए। वैसे भी तुम कौन तीर मार लेते हो, मोबाइल में बैठ के साठ वीडियो तो देखोगे ना, ऐसे ऐसे करेगा कोनो कोनो ऐसे ऐसे करेगा, कोनो दर्द भरे नगमे लगाएगा तो कोनो दिल टूट जाने वाला स्टेटस लगाएगा व्हाट्सएप में, और क्या करेगा, यही तो करेगा ना। तो कम से कम काम की चीज हो रही तो थोड़ा टाइम यहां लग गया तो क्या गया। लोग दिन भर मोबाइल में टाइम वेस्ट करेंगे उसका हिसाब नहीं करेंगे कभी नहीं। अगर कहीं कोई काम से गए हैं, जहां कोई काम हो रहा है तब वहां टाइम जोड़ेंगे, हाँ अरे बड़ा टाइम लॉस हो गया आज तो, सही बात है ना।
डेली क्लास के लिए देखिए रोहित सर आपको लिंक दे रहे हैं कमेंट में, आप जा करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि टेलीग्राम में रोज क्लास का नोटिफिकेशन दिया जाता है। ठीक है, समझ रहे हैं ना? Basic math, अगर आप सिर्फ एक मिनट सुन लीजिए, ये क्लास खत्म हो गई है, जिनको जाना वो जा सकते हैं, जो हमारा बात सुनना चाहते हैं वो रुके रहें। संटू कुमार जी आप विकलांग हैं और आपको math नहीं आती है, निराश हैं। संतू जी उम्मीद कभी नहीं छोड़ना चाहिए। हम्म, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना, उम्मीद नहीं छोड़ना कभी। math आपको आएगी, और अगर आप सच में विकलांग हैं, क्योंकि हमारे यहाँ बड़े खतरनाक खिलाड़ी हैं, ये बिना विकलांग के विकलांग बन जाते हैं। तो अगर आप ये वर्ड आप लिख रहे हैं, वैसे तो दिव्यांग बोला जाता है भारत देश में, तो आप व्हाट्सएप पे कुछ अपना वेरिफिकेशन करिएगा, आपको फ्री में क्लास मिलेगी, आपको कोई प्रकार का पे नहीं करना। अगर आप Complete कोर्स लेंगे तो आपको मिलेगा। ठीक है, नंबर नीचे चल रहा है। सिर्फ तीस दिन में अगर आप math सीखना चाहते हैं तो हमारे पास ये भी प्लान है, लेकिन ध्यान रहे पढ़ना पड़ेगा, हम झाड़ फूक नहीं करते हैं, कोई टीका टोटा टोटका नहीं करते हैं, पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए आपके पास कई प्लान हैं सब्सक्रिप्शन वाले में। पहला आप 299 में ले सकते हैं, दूसरा आप 499 में ले सकते हैं, तीसरा आप 799 में ले सकते हैं। इनकी वैलिडिटी होती है, ये 12 मंथ, ये आपको इस समय 6 मंथ और ये आपको 45 डे। समझ रहे हैं ना? इसका मतलब ऐसे समझ लीजिए जैसे मोबाइल की रिचार्ज आप लोग करते हैं 28 दिन, 45 दिन, 96 दिन, जो भी, वैसे सेम टू सेम है। पूरा Complete कोर्स इसमें आपको मिलेगा जीरो से लेकर के टेंथ तक का एनसीईआरटी। डाउट पूछने के लिए हमारा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, जिस पर हमारी कुछ शर्तों को मानते हुए आप डाउट पूछ सकते हैं। शर्त क्या होगी यहीं पर सुन लीजिए। पहली शर्त यह आपको पढ़ना है। दूसरी शर्त यह है कि जितना कोर्स मिलेगा वीडियो उन्हें सीरियल बाय सीरियल देखना, एक तरफ से सारा, छोड़ना नहीं कोई वीडियो। तीसरा शर्त यह है कि आपको नोट्स बनाना है, जब भी पढ़ना लिखना है, हमारी शक्ल नहीं देखना, वैसे भी हम बहुत अच्छे नहीं है, समझ रहे हो ना।
इस तरीके से अगर आप इन तीनों बातों का पालन करेंगे तो PVR study एप्लीकेशन में 12,448 बच्चे अभी तक इस कोर्स में एनरोल हुए हैं। किसी को कोई डाउट नहीं होता है, ना के बराबर होता है। फिर भी अगर आपको होता है तो हमारा पर्सनल नंबर आपको मिलेगा, आप उस पर पूछ पाएंगे किसी भी समय, रात दिन सुबह शाम कभी भी। हम आपको बहुत जल्दी से जल्दी कोशिश करते हैं रिप्लाई करेंगे, ठीक है।